महवा के टिकरी गाउं में मूख बदीर कुजारी शंबू शर्मा की मौत के मामले में पिछल चार दिन से महुआ थाने के बाहर जारी राज्यसबा सांसद किरोडी लान मीना के धरने और कई दोरों की वार्ता के बाद मंगलवार देर राज जादातर मांगो पर सहमती बन गई जैपूर से पहुँची वीजेपी के प्रतिनिदी मंडल और सांसद किरोडी मीना के प्रशाशन के साथ हुए समझोते में यह भी तैह हुआ के बुद्दवान यानि की आज तीन बजे तक अन्य मंगों के साथ मंदर माफी की भूमी पर दुकानों के निर्मान को तोड़े जाने के बाद ही पुजारी शंबू शर्मा का शब उठाकर धर्ना समापती की घोशना की जाएगी। मामले में तैसिलदार को APO करने के आदेश, म्रतक द्वारा पूर में दर्ज मुकत्मे की धारा 420 में अब धारा 302 को भी जोड़ा गया, S.B. के द्वारा तीन टीन गटित कर रवाना की शडियंतर में लिप्त अपराधियों को जल्दी पकड़ा जाएगा, मंदिर माफी की जमीन पर अवैद निर्मान को प्रशाशन द्वारा तोड़ने का दिया गया आशवाशन, सांसर डॉक्टर किरोडी लार मीना ने बताया कि जब तक प्रशाशन द्वारा अवैद निर्मान को हटाया नहीं जाएगा, तब तक मेरा धर्ना जारी रहेगा, मंगलबार को चले घटना करम की मताबिक पुजारी की मौत की मामले में, नियाय की मांग को लेकर राज्य सबासांसर, डॉक्टर किरोडी लार मीना, पूर्व कैविनेट मंतिर अरुन चत्रवेवी, देविस्तान बोर्ड के पूर्व चेर्मेन, S.D. शर्मा और सर्व समाज के पदा अधिकारियों और कलेक्टर S.P. की मौजूदगी में घंटो वारता का दौर चला, जहां प्रारंबिक दौर की वारता में कारवाई और पुजारी शम्भू शर्मा को नियाद दिलवाने के लिए सकारात्मक चर्चा हूँ, इस भी धरने के समर्थन में महुआ पहुचे सर्व समाज के पदा अधिकारी, जब थाना अधिकारी के कख्ष में प्रशाशनिक अधिकारी उसे वारता के लिए पहुचे तो वारता के दौरान राज्यसवा सांसग, डौक्टर किरोडी लाल मीना और SDM लोकेश मीना के बीच तकरार हो गए। इससे सांसग किरोडी मीना को गुस्सा आ गया और वे वहां वारता छोड़कर बहार आ गये। ये देख धरने पर बैठे लोग भी थाने पहुच गए जिन्होंने SDM के खिलाफ जम कर नारे बाजी करी। जम कर नारे बाजी करते हुए SDM पर भष्टाचार के आरोप लगाए और उन्हें तुरंत यहां से हटाने की मांग करने लगे। मामला बिगरता देख प्रशाशन ने वारता से SDM को अलग कर दिया और कुछ समय बाद वारता के लिए कलेक्टर प्यूश सामरिया और S.P. अनील बेलीवाल पुलिस थाने पहुचे तब जाकर सांसर डॉक्टर किरोडी लान मीना को फिर से वारता के लिए बुलाया गया। तीसरे दौर की वारता भी प्रशाशन और लोगों के बीच रजिस्ट्री करने वाले तैसिलदार को A.P.O करने थाने में दर्ज हत्या के मामले में नमाजद आरोपी की ग्रफतारी को लेकर अलग-अलग तीन टीमें गठित कर उन्हें रवाना करने लगे। आदी पदा अधिकारी मौजूद रहे। जो शहर की प्रमुक मार्गों से होकर वापस धर्णा इस्तल पर आकर विसर्चित हुआ। जो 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 आपस प्रमुक मार्गों से होकर रहें रहें डादी की जो जो ऊज़गों से होड़ और आरोपी की ग्रफतारी मौज।